देखिए, मेरा मानना है कि arvind kejriwal जी अपने लिए बहुत बड़ा गड्ढा खोद चुके हैं और मुझे तरस आ रहा है उनके कानूनी सलाहकारों पे, जिन्होंने उनको अपने लिए ही गड्ढा खोदने में मदद किया है। मैंने मुख्यमंत्री <clears throat> पद पे बैठे किसी व्यक्ति को जांच एजेंसी के सवालों से ऐसा थरथर थरथर कांपते नहीं देखा है। आठवां सम्मन है, आप बार बार डेट आगे मांगते हैं, पहला सम्मन नहीं है, पहला के बाद दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, और आठवें सम्मन के बाद भी आपको सवालों का जवाब देने में डर लगता है। आप उसकी लीगैलिटी पे सवाल उठा रहे हैं, जबकि ट्रायल कोर्ट कह रहा है कि नहीं, आपको जवाब देना है, it's all legal, court कह रही है। ऐसे लीगल आधार के बाद भी आप सिर्फ सवालों से भागना चाहते हैं। 12 मार्च को क्या वो लीगल हो जाएगा? और अब तक लीगल नहीं हुआ। इसका मतलब है कि arvind kejriwal जी ये मान चुके हैं कि वो भ्रष्टाचारी हैं, उन्होंने शराब कांड में बड़ा घोटाला किया है और ऐसी परिस्थिति में उनके साथ अब उनके बचने का कोई, उनके पास बेगुनाही का जवाब है ही नहीं। मेरा मानना है कि कानून को थोड़ा कड़ाई से अपना कार्य करना चाहिए, क्योंकि जो मैसेज दे रहे हैं वो मुख्यमंत्री पद पे बैठा हुआ व्यक्ति अगर ये मैसेज देता है कि हमें कानून का पालन नहीं करना है, तो ये बहुत ही चिंता की बात है। अगर ये बजट राम राज्य का आएगा, आ रहा है, तो इसके पहले वाले बजट क्या थे? दिल्ली के लोग हंस रहे हैं। ये पहला बजट नहीं है, ये लगभग 9-10 साल हो गया उनको बजट देते हुए, और ये अंतिम बजट उनके द्वारा आ रहा है। और मैं बता दूं कि दिल्ली को राम राज्य का बजट भारतीय जनता पार्टी देगी। 2025 में दिल्ली की जनता arvind kejriwal जी जैसे भ्रष्टाचारी को हटाएगी, भारतीय जनता पार्टी आएगी, नरेंद्र मोदी जी के हाथों में दिल्ली की संपूर्ण चाबी सौंपी जाएगी और फिर राम राज्य का बजट भी आएगा। दिल्ली सबसे खुशहाल राजधानी बनेगी, ऐसा विश्वास दिलाता हूं। मुझे तरस आ रहा है, मुझे बड़ी अजीब लग रहा है, क्योंकि जो लोग कहते थे कि हमारी पुश्तैनी सीटें हैं अमेठी, रायबरेली, सुल्तानपुर, वो सभी लोग सोनिया जी राज्यसभा के द्वारा जाना चाह रही हैं। वायनाड से राहुल जी को सीट नहीं दे रही है इन अलायंस उनकी, और प्रियंका जी को अब दमन दीव जाना पड़ रहा है। दमन दीव में जाकर देखिएगा मोदी सरकार की जो अब तक कार्य हैं, तो आपको ऐसा आनंद होगा। मैं अभी दमन की वो समुद्र तट पे होके आया हूँ, जहाँ लोग ऐसा बैठ रहे हैं, तो हमने वीडियो भी डाला है। तो प्रियंका जी को वहाँ के लोगों के साथ बैठने की भी जगह मिलेगी कि नहीं, ये मुझे शंका है इस पे। देखिए, लालू जी इस समय स्वस्थ नहीं है और जो व्यक्ति स्वस्थ नहीं होता है उसकी बातों को हम बहुत गंभीरता से नहीं लेते।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.